ten_fingers चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा आठ में आत्मनेपदी धातुओं के प्रत्यय पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे लट् लकार, इसको ट्रिक से कैसे याद करना है। तो देखिए, इसमें दिया है हमें ते इते अंते से इथे ध्वे ई वहे महे। आप सोच रहे होंगे ये क्या है? ये एक प्रारूप है। इस प्रारूप को हम याद कर लेंगे तो इससे जो सेव धातु जिस तरह से चलती है आत्मनेपद में, उसको हम याद करना सीख जाएंगे। और वो आपकी पुस्तक में भी दी है। तो देखिए, इसको हम कनेक्ट कर रहे हैं परस्मैपदी लट् लकार से। परस्मैपदी लट् लकार वर्तमान काल, इसका तो आपको याद ही होगा अच्छे से। तीतः अंति सीथ था आमी आवा आमा, ये तो बिल्कुल सा हर बच्चे को रटा हुआ है। अब देखिए, इससे थोड़ा सा तो कनेक्शन बैठा सकते हैं हम। पूरे ऊपर वाली लाइन तो पूरी है, ते इते अंते ती तह अंति, तो ती की जगह ते हो गया, इते अंते, थोड़ा थोड़ा तो हम इसको लगा सकते हैं। फिर है सी थ था, तो सी इथे धुए, अब ये धुए तो अलग से ही आ गया है, आधा धा और वा में की मात्रा, तो इसको तो याद ही करना पड़ेगा। था से हम थोड़ा सा इसको ले सकते हैं इथे। फिर है आमी आवा आमा, देखिए आमी में छोटी ई की मात्रा है तो ई यहाँ पे आ गया। आवह वाह है इसमें तो वही, और आमह माँ है इसमें तो मही। तो इससे हम थोड़ा सा कनेक्शन बिठा के इसको एक गाने के रूप में भी याद कर सकते हैं। ते इते अंते से इथे धुए ई वहे मही। आप सोच रहे हो ये गाने जैसा कहाँ लग रहा है। जब आप इसको बार बार पढ़ेंगे, तीन चार बार मेरे साथ पढ़ेंगे तो ये गाने जैसा लगने लगेगा, आपको एक रिदम बन जाएगी। तो इसको आप सामने रखिए लट् लकार परस्मैपदी को, और इसी के आधार पर हम आत्मनेपदी लट् लकार याद करेंगे। ये है आत्मनेपदी। तो ते इते अंते से इथे धुए ई वहे महे, ती तह अंति ते इते अंते, सी थ था से इथे धुए, आमी आवा आमा ई वहे महे। फिर से पढ़ लेते हैं, ते इते अंते से इथे धुए ई वहे महे। इससे कनेक्ट करते हैं, ती तह अंति ते इते अंते, सी थ था से इथे धुए। फिर आमी आवह आमह, तो ई वहे महे। अब इसको अकेला लेते हैं आत्मनेपदी को, ते इते अंते से इथे धुए ई वहे महे। देखिए आप इसको आठ दस दिन रोज लगातार लिख के देखेंगे तो ये याद हो जाएगा आपको। और इसमें कंफ्यूजन खत्म करने के लिए एक ही तरीका है, आप परस्मैपदी और आत्मनेपदी को एक साथ लिख के देखिए और फिर दोनों को पुस्तक से मिला के चेक कीजिए, तो आपका ये संशय भी खत्म हो जाएगा कौन सा परस्मैपदी है और कौन सा आत्मनेपदी है। इसको फिर से पढ़ते हैं, ते इते अंते से इथे धुए ई वहे महे, ते इते अंते से इथे धुए ई वहे महे।
ते इते अंते से इथे ध्वे ई वहे महे। ते इते अंते से इथे ध्वे ई वहे महे। ते इते अंते से इथे ध्वे ई वहे महे। ते इते अंते से इथे ध्वे ई वहे महे। हम इसमें देखेंगे धातु सेव कैसे चलती है। इसमें सेव यानी कि सेवा करना, तो इसमें लिखा है सेवते सेवेते सेवन्ते, सेव से सेवथे सेवध्वे, सेवे सेवा वहे सेवा महे। तो इसमें देखिए क्या होता है, जो गुण संधि होती है उसमें आ प्लस ई मिलके ए एड़ी का हो जाता है। आपको बस इतना याद रखना है कि गुण संधि में छोटा आ प्लस छोटी ई मिलके हो जाता है ए। तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि ए की मात्रा कैसे हो रही है। यहाँ पर ये ए की मात्रा है, तो हमारी जो ट्रिक है उसमें तो हमने पढ़ा है ते इते अंते। तो जब हम सेव में इते जोड़ रहे हैं, जैसे हमने लिखा सेव प्लस इते, तो ये होना चाहिए सेबिते, क्योंकि हमने तो छोटी ई से जोड़ा है इसको, लेकिन ये गलत है। ये गुण संधि में क्या होता है, ये आ और ई मिलके हो जाते हैं ए, तो ये हो जाएगा सेवेते। ये सेकंड नंबर पे है ना जो सेवेते, तो इसमें सब लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसमें ए की मात्रा कैसे आ गई। फिर हमने सेकंड नंबर पे जहां जहां ई है हमारी जो प्रारूप में, वहां पर ए हो जाएगा। तो इसको हम देखते हैं प्रारूप के साथ। हमने पढ़ा है ते इते अंते, तो ये हो जाएगा सेवते सेवेते सेवन्ते। फिर है से इथे धुए, तो सेव से सेव थे सेवध्वे। ई वहे महे, तो सेवे सेवा वहे सेवा महे। अब देखिए यहाँ पर ई था तो यहाँ पर एक ही मात्रा आ गई, तो जहां जहां ई था, यहाँ पर था एक ई, यहाँ है और यहाँ है, तीन जगह पर ई है, तो यहाँ पर एक ही मात्रा आ गई है। यहाँ देखिए सेवे हो गया, यहाँ पर भी सेवे थे और यहाँ पर भी सेवे थे। तो आप इस प्रारूप को याद कीजिए पहले अच्छे से और फिर इसके साथ सेव धातु का उपयोग करते हैं। अब हम इसको दो तीन बार पढ़ेंगे, आप भी मेरे साथ गाने जैसा पढ़ेंगे तो ये आपको याद हो जाएगा तीन चार दिन में। इसको शुरू करते हैं। सेवते सेवेते सेवन्ते, सेव से सेवे थे सेवध्वे, सेवे सेवा वहे सेवा महे।
फिर से पढ़ते हैं। सेवते सेवेते सेवन्ते, सेव से सेवे थे सेवध्वे, सेवे सेवा वहे सेवा महे। सेवते सेवेते सेवन्ते, सेब से सेवे थे सेवध्वे, सेवे सेवा महे सेवा वहे सेवा महे। यहाँ पर वहे आता है और यहाँ महे आता है, इसको थोड़ा सा याद रखिए। यहाँ पर आता है वहे, फिर उसके बाद आता है महे। सेवते सेवेते सेवन्ते, सेव से सेवे थे सेवध्वे, सेवे सेवा वहे सेवा महे। जब तक आप इस प्रारूप को याद नहीं करेंगे तब तक आपसे ये सेव धातु का उपयोग करते नहीं बनेगा। इसके बाद और भी हैं, जैसे लव धातु भी इसी तरह से चलती है। तो इसको आप रोज एक बार लिख के देखिए और इसको मेरे साथ आप इसको रोज पढ़िए। इस प्रारूप को तो आपको अच्छी तरह से याद कर ही लेना है। तो उम्मीद करती हूँ सेव धातु आपको काफ़ी कुछ याद हो गई होगी। इसी तरह से आप इसको रोज याद कीजिए तो आठ दस दिन में याद हो जाएगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।